नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari Today News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपके लिए आंगनवाड़ी की नई भर्ती की पूरी जानकारी लेकर आए हैं। जी हां दोस्तों, नया भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है आंगनवाड़ी की ओर से। दोस्तों अगर आप महिला हैं, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप सभी के लिए बहुत ही अच्छा सुनहरा अवसर है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपके लिए महिलाओं के लिए बम्पर भर्ती की जानकारी लेकर आए हैं जो कि आंगनवाड़ी की तरफ से है। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें। लाइक करने के साथ साथ अपने सभी दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी इस भर्ती के बारे में जानकारी हो और वो भी आवेदन कर सके। और दोस्तों रोजाना इसी प्रकार आंगनवाड़ी भर्ती और sarkari naukari की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं आंगनवाड़ी भर्ती 2021 के बारे में। तो यहां पर आप देख सकते हैं anganwadi हेल्पर, वर्कर, सुपरवाइजर और टीचर की भर्ती के लिए यहां पर आवेदन मांगे जा रहे हैं। वहीं दोस्तों यहां पर योग्यता जो है आंगनवाड़ी हेल्पर के लिए आठवीं पास है जिसके लिए 12,000 तक आपको वेतन मिल सकता है। वहीं वर्कर के लिए 10वीं पास है जिसके लिए 15,000 रुपए तक वेतन मिल सकता है। वहीं सुपरवाइजर के लिए ग्रेजुएट मांगा गया है जिसके लिए 22,000 रुपए तक आपको वेतन मिल सकता है। वहीं टीचर के लिए 12वीं पास मांगा गया है जिसके लिए आपको 20,000 रुपए तक वेतन मिल सकता है। वेतन आगे पीछे ऊपर नीचे हो सकता है क्योंकि यहाँ पर जो भी अभी इस समय चल रही है वेतन की स्थिति वो आपको यहां पर देखने को मिलेगी। ठीक है, चलिए दोस्तों आपको सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलते हैं जहां पर हम आपको आंगनवाड़ी की इस भर्ती की पूरी जानकारी देंगे। तो दोस्तों हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर आने के लिए गूगल में सर्च करें Sarkari Today News dot com. जैसे ही दोस्तों आप Sarkari Today News dot com Google में सर्च करेंगे आप सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं child development services and nutrition department of Uttar Pradesh यानी कि महिला बाल विकास विभाग में आई आंगनवाड़ी की बम्पर भर्ती की। दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं 5300 से अधिक पद जारी हो चुके हैं जो कि anganwadi worker, mini anganwadi worker, anganwadi helper के पद हैं। इसके अलावा और भी अन्य पद हैं जिनकी जानकारी आप हमारी वेबसाइट से ले सकते हैं। दोस्तों आवेदन जो है आपको ऑनलाइन ही करना होगा क्योंकि आवेदन केवल ऑनलाइन ही मांगे जा रहे हैं। यूपी इंडिया की जॉब लोकेशन है। वहीं चयन प्रक्रिया में आपकी ना तो कोई परीक्षा होगी ना ही कोई आपका इंटरव्यू होगा, केवल आपके मेरिट के आधार पर सिलेक्शन होंगे। वहीं एज लिमिट जो है दोस्तों यहां पर 21 से 45 साल है। तो अगर आपकी भी एज है 21 से 45 साल तो आप आवेदन कर सकते हैं। और यहां पर एप्लीकेशन फीस जो है सभी विद्यार्थियों के लिए बिल्कुल फ्री है। तो अगर आप आवेदन कर रहे हैं तो यहां पर आपको कोई भी पेमेंट नहीं करना होगा। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन योग्यता जो है 5वीं पास, 8वीं पास, 10वीं पास और 12वीं पास, अगर आपके पास ये योग्यता है तो आप आवेदन कर सकते हैं।
आवेदन जो है आप देख सकते हैं 6 जून तक चलेंगे। अंतिम तिथि जो है 6 जून 2021 है आवेदन करने की। अब आपको बताते हैं आवेदन किस प्रकार करने हैं। यहाँ पर आपको मिलेगा लिंक, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। आप क्लिक करते ही आप ऑनलाइन फॉर्म पर आ जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस पोस्ट के लिए आपको अप्लाई करना है, जिस ब्लॉक के लिए, जिस ग्रामीण के लिए, जिस वार्ड के लिए, जिस पद के लिए, वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है और फॉर्म को भर देना है। फिर भी अधिक जानकारी के लिए आप जो है यहाँ पर गाइडलाइन है उसको आप अच्छे से समझ ले, पढ़ ले। यहाँ पर आपको पूरी जानकारी दे रखी है। तो अधिक जानकारी के लिए आप जो है इस नोटिफिकेशन को चेकआउट कीजिएगा, यहाँ पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। कोई भी सवाल या शंका है तो कमेंट कीजिएगा। वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।